इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष Alok Kumar जी मौजूद हैं। सर, जिस तरह से ज्ञानवापी मामला जो है, कल कोर्ट का फैसला आया, हिंदू पक्ष में फैसला आया और मुस्लिम पक्ष की जो याचिका थी उसे कोर्ट ने खारिज कर दिया, किस तरह से आप देखते हैं?
ये एक बहुत शुरुआती बात है। हिंदू पक्ष ने मुकदमा फाइल किया, मुसलमान पक्ष ने एक अर्जी लगाई कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के कारण यह मुकदमा चल नहीं सकता। इस प्राथमिक आपत्ति पर लंबी बहस हुई। दोनों पक्षों को कोर्ट ने ध्यान से सुना, धैर्य से सुना और फिर एक युक्ति युक्त निर्णय दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि नहीं, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट इसको बाधित नहीं करता, इसको गुणदोष के आधार पर सुनने का कोर्ट को अधिकार है और वो सुनेंगे। हम ये मानते हैं कि पहली बाधा पार हो गई है और हम ये मानते हैं कि हमारा पक्ष सत्य का भी है और न्याय का भी है, इसलिए कोर्ट में हिंदू अपने पक्ष को साबित करने में सफल होंगे, ऐसे हमारे हमारे को विश्वास है। हम अपनी विजय की ओर देख रहे हैं।
सर, आगे इस मामले में, ज्ञानवापी मामले में विश्व हिंदू परिषद का क्या स्टैंड रहेगा कल के फैसले के बाद?
विश्व हिंदू परिषद इन मुकदमों में पक्षकार नहीं है, इसलिए सीधे कोर्ट में खड़े होकर के हमारा कुछ रोल नहीं है। पर एक हिंदू के नाते हमारी उसमें रुचि है, एक हिंदू संगठन के नाते हमारी रुचि है, उसमें कुछ सहयोग करने की अपेक्षा होगी तो हम सहयोग करेंगे और सारे समाज के साथ इस मुकदमे की संभावनाओं की दृष्टि से हम आशान्वित रहेंगे।
कोई रणनीति अलग से विश्व हिंदू परिषद तैयार करेगी ज्ञानवापी मामले को लेकर?
ये आवश्यकता नहीं है। मामला कोर्ट में है, इसलिए सड़क पर कुछ करने की जरूरत नहीं है, इसलिए एक दूसरे को धमकाने की भी जरूरत नहीं है। शांतता से स्वीकार करें। मैंने कल के फैसले के बाद भी कहा था, इसको हार और जीत का मुद्दा नहीं मानना चाहिए। जब कोर्ट का फैसला होता है तो दोनों पक्ष जज के सामने सिर झुकाते हैं और स्वीकार करते हैं। उसी विनम्रता से हमने कल के फैसले को स्वीकार किया है और आगे भी हम चाहेंगे कि दोनों पक्ष कोर्ट जो निर्णय करेगी उसको आदर से मान लेने की बुद्धिमत्ता दिखाएंगे, बिल्कुल वैसे ही जैसे सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या के फैसले को दिया तो सबने उसको स्वीकार कर लिया।
सर, आप कह रहे हैं कि जो भी फैसला हो उसे सबको स्वीकार करना चाहिए, लेकिन मुस्लिम पक्ष में कहीं ना कहीं नाराजगी दिख रही है। ओवैसी बयान दे रहे हैं कि ये बाबरी मस्जिद की तरफ ये फैसला जाते हुए दिख रहा है।
ओवैसी पूरे मुस्लिम समाज के प्रतिनिधि नहीं है।
उन्होंने अयोध्या के मामले में भी भड़काऊ बयान दिए थे, उनकी किसी ने सुनी नहीं। मुसलमान समाज ने भी ग्रेसफुली एक्सेप्ट किया और कोर्ट ने कहा कि पांच एकड़ की जगह मुस्लिम पक्ष को भी मिलनी चाहिए। ओवैसी ने कहा कि हम तो नहीं लेंगे। तब मैंने पूछा था कि आपको कौन दे रहा है? जिनको मिलनी थी उन्होंने स्वीकार किया बिना आपत्ति के। तो ओवैसी इस तरह के बयान देते रहते हैं, पर मैं मानता हूं कि मुस्लिम समाज भी आज मैच्योर है, उसको भी संविधान में विश्वास है, कानून में विश्वास है। कोर्ट फैसला करेगी, सब लोग मानेंगे।
आखिरी सवाल है कि आपको लगता है कि जो भी नेता ऐसे बयान दे रहे हैं, चाहे ओवैसी की बात करें और कई नेताओं के कल बयान सामने आए हैं, तो ऐसे नेताओं के बयान को नजरअंदाज करना चाहिए, नहीं सुनना चाहिए, क्योंकि माहौल खराब हो सकता है?
ये सही बात है, क्योंकि ये निर्णय सरकार ने नहीं लिया, किसी दल ने नहीं लिया। सरकार निर्णय लेती है तो उसका सही विरोध कर सकते हैं। कोर्ट के निर्णय को जो दोनों पार्टीज को सुनने के बाद हुआ है, इस बात को सोचे बगैर कि कौन हारा कौन जीता, मानना तो सब नहीं चाहिए।
सर, एक और सवाल रहेगा कि अब ज्ञानवापी पर जो कल फैसला आया है, अब आगे सुनवाई होती रहेगी, अब लोग मथुरा की तरफ दे, देखने लगे हैं और कल कई मंत्रियों ने भी ट्वीट किया मथुरा की तरफ को लेकर भी, आप किस तरह से देख रहे हैं?
मैं दोनों में एक सही देख रहा हूं, दोनों में मामला कोर्ट में है, कोर्ट फैसला करेगी, कोर्ट जो फैसला करेगी उसको स्वीकार करेंगे। एक वकील के नाते मैंने फाइलें देखी हैं, मेरा अंदाजा है कि हिंदू का पक्ष अच्छा है, हिंदू की मेरिट ठीक है, इसलिए मैं आशान्वित हूं। पर कोर्ट का निर्णय जैसा भी रहे वैसा स्वीकार करने का सबका मन चाहिए।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि कोर्ट का जो भी फैसला आएगा या कल जो फैसला कोर्ट का आया है उसे दोनों ही पक्षों को, चाहे हिंदू पक्ष हो या मुस्लिम पक्ष हो, इसे स्वीकार करना चाहिए। कैमरा पर्सन राहुल के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।